हेलो फ्रेंड्स कैसे है आप सर वेलकम तो माई चैनल आज हम बनाने जा रहे हैं चीजी उत्पम फुल अफ चीज एंड फुल अफ वेजी टेबल्स ये सारी चीजे हम मिक्स करके आज हम अच्छे से बहुत बढ़िया एक उत्पम बनाने जा रहे हैं तो आएए देखते हैं हमें इसमें क्या-क्या चीज की जरुवत है आदी कटोरी हमारे पास है सूजी इनो दही और यह एक चीज स्लाइज है जो हम यूज करेंगे शिमला मिर्च, टमाटर, हरी मिर्च, प्याज, पीली शिमला मिर्च, धनिया पत्ती और कडी पत्त यह हम चीजे हम मिक्स करेंगे यह आप जो भी इंग्रीडियेंट्स आप देख रहे हैं यह सब 2-2 टेबल स्पून हम मैंने ली है तो अब हम स्टार्ट करते हैं इसको बना सबसे पहले हम एक mixing बॉल देंगे यह आदा कटोरी जो हमारी सूजी थी हम इसमें डालेंगे इसमें हम तीन टेबल स्पून दही यूज करेंगे और इसको हम एक अच्छे से mix करेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डालते रहें और साथ साथ इसे mix करते रहें क्या और तर सुब स्वबल, क्याओक, यह पक्याओक, क्याओक, शोछ़ग्षण स्वबल, क्याओफ़ग्स यह दो इसे रहें, आपपना, क्याओ़व्स इसे उन्याओ़फबग्स नहें हैं लाग만 अढ़ने के जब तो आप देख सकते हैं यह बड़े ही अच्छे से मिक्स हो गया है अब इसको हम थोड़ी देर इसको ढखके हम रखतेंगे 10 मिनिट के बाद अब हम इसे खोल के देखेंगे तो आप देखें कि पानी दही में सूजी बिल्कुल फूल चुकी है अब इसमें हम अपने बाकी के इंग्रेडियंट्स डालेंगे यह टेबल स्पून थी है मेरी टू टेबल स्पून दो दो चमचे मैंने प्यास की लिए दो पीली शिमला मिर्च दो हरी शिमला मिर्च टमाटर दो चमच दो चमच हरा धनिया दो हरी मिर्च और दो चमच है मेरी यह कड़ी पत्ते हैं यह सब इंग्रेडियंट्स यह सारी चीजे मैंने मिक्स कर ली है इसमें डाल दी है अब हमें आगे जो भी मसाले है वो डालने हैं कुछ सर्सो के दाने एक चुथा ही चमच लाल मिर्च उतना ही नमक एक चुथा ही चमच और यह है हमारा इनो तो इसको हम अब इतनी डालेंगे यह भी सेम अमाउंट में हैं पहले अभी हम इन सभी चीजों को मिक्स करें उत्पम बनाने का जो बैटर होता है वो ज्यादा पतला नहीं होना चाहिए और नहीं ज्यादा गाड़ा हो उसके लिए आप थोड़ा सा पानी मिक्स कर सकते हैं तो आप देख रहें कितना सुंदर लग रहा है यह सभी कलर इसमें आ गए है अब हम अपना इनो वन फोर्थ टेबल स्पून जो था वो डालेंगे कुछ बुंदे इसमें हम पानी की डालेंगे अब इसको हम अच्छे से मिक्स करें कांप बुंदे आप रहा हम आप और भी आप एल मिक्स करेंगे इसमें इसमें जो पिंग एला लाए पिजाए गैस पर तब तक आप पैन रख दीजिए गरम होने के लिए पैन हमारा गरम हो चुका है जो हमने बैटर बनाए था वो हमारे उसमें लगभग आदा कटोरी पानी हमारा इसमें योज हुआ है अब चलते हैं उत्पम बनाने के तरफ थोड़ा सामने इसमें तेह यूज करा कोई भी रिफाइंड ओयल आप यूज कर सकते इसमें इसको आप फैला लें अब चम्मच की साहता से बैटर को दीरे दीरे डाले पहले थोड़ा सा इसको मिक्स करके अब चम्मच की साहता से आप इसको पैन पे रखें साथ-साथ फ़लाते जाएं नंतलु पैसित की सालेम खाले यू पजिए शचाएं जाख साथ-साथ फलाते जाएं तुरिए और मुली का प्राइ। थोड़ी देर इसे ढख देए गयास अभी बिल्कुछ रिख ही है लो फ्लेम पे बन रहा है ये तब तक हम अपनी चीज की जो लेयर है जो हमारी शीट है उसको हम निकाल लेते है थोड़ा हटा के देखेंगे तो आप देखेंगे कि पकना शुरू हो गया है अब इस पर ही हम अपनी एक चीज के लिए रखतेंगे फिर से अब हम इसमें पतली से लेयर अपने बैटर की रखेंगे रखे और चीज को अच्छे से ढख दे अब दुबारा से बारी है इसको ढखने की गैस अभी भी हमारी सिम पे ही है बिल्कुल लो फ्लेम पे इसम पे ही हमारी है बिल्कुल लो फ्ले है बारी है यह है। अब आप देख सकते हैं कि यह पकना स्टार्ट हो चुक है और नीचे से भी हो गया है इस पर हम थोड़ा सा उपर की तरफ कुछ बूंदे बस ज्यादा नहीं कुछ बूंदे तेल की रिफाइंड ओल की आप डालेंगे और बड़े ही सावधानी से इसको हम पलटेंगे थोड़ा साइडों में लगा सकते हैं तेल को और इसको थोड़ा थोड़ा कर सकते हैं किसको दबाते रहें साथ साथ अब गैस आप थोड़ा तेज भी कर सकते हैं अबू़ मेंने तेल कर सकते हैं कर दोति हैं अबर कर अब लाधो यगाव शोतित्यून कर सकते हैं ो कर सकते हैं और वायती साथ कर दो नहीं को दूब है अज़ा तरफ भी आपने देखा नहीं है काट हो चुका है आपको लगे की और जुरत है तो आप फिर से पलट सकते हैं और थोड़ी देर इसको ढखके ही रखिए या तो आप इसको ऐसे ही परोज सकते हैं या फिर इसके उपर अगर आप लगाना चाहें तो हम थोड़ा सा चीज और रख रहें हैं या आप देख रहें यह ग्रेटिड चीज है इस तरह से आप इसको पूरा फैला दें हुआ प्सेश जाप आप ए लोगा है पर्शेश को धटर के रहें लोगा है पर शेश को बढ़के ही तो है अब इसे खोल के देखते हैं, वाउ, चीज भी बिल्कुल मैल्ट हो चुका है, गैस अब आप बंद कर सकते हैं, बड़े ही साफधानी से अपनी प्लेट में ट्रांसफर करें, आराम से इसे उठाएंगे, और अपनी प्लेट पे से रखेंगे, तो दोस्तों यह चीजी उत्पम बिल्कुल रेडी है खाने के लिए आप देख सकते हैं बिल्कुल चीज से भरपूर और आप पीछे की तरब भी देख सकते हैं कि अच्छे से सिख चुका है इसको आप सॉस के साथ, हरी चटनी के साथ या नारियल की चटनी के साथ किसी के साथ भी आप इसको खा सकते हैं और अब इस को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल पने को जरूर सब्सक्राइब करें THANK YOU